ब्रह्मांड में जो भी पाने लायक है तू पा चुका है। फिर भी तू राक्षसी है। लक्ष्मी को पाले, नारायण हो जाएगा।
तो दोस्तों, बाहुबली स्टारर Prabhas की film Adipurush 16 जून को रिलीज़ हुई थी, लेकिन विवादों के चलते फिल्म को कई बड़ी चुनौतियों का सामना करना पड़ा। Prabhas के करियर में यह फिल्म पॉजिटिव प्रभाव नहीं ला पाई, लेकिन फिल्म का बिजनेस ठीक-ठाक रहा। अब फिल्म का वर्ल्ड वाइड क्लोजिंग कलेक्शन सामने आ गया है। साथ ही फिल्म की ओटीटी रिलीज डेट भी सामने आ गई है। ओम राउत के निर्देशन में बनी फिल्म 16 जून 2023 को देश भर में रिलीज़ हुई थी। फिल्म में Prabhas, Kriti Sanon और Saifali khan लीड भूमिका में थे। फिल्म रिलीज होते ही डायलॉग, वीएफएक्स और किरदारों के लुक को लेकर विवादों में घिर गई। फिल्म को बम्पर ओपनिंग तो मिली, लेकिन फिल्म धीरे-धीरे नीचे गिरती गई। Adipurush की रिलीज से पहले ही इसे लेकर खूब हाइप क्रिएट की गई थी। दर्शक भी नए रूप में रामकथा देखना चाहते थे। यही कारण है कि फिल्म ने चौरासी करोड़ के साथ ओपनिंग की थी, लेकिन पहले ही दिन से विवादों ने फिल्म का दामन थाम लिया और इसका ग्राफ नीचे गिरने लगा। फिल्म को दर्शकों ने नकार दिया और फिल्म पहले ही वीक के बाद फिल्म का कलेक्शन गिरने लगा। फिल्म ने पहले वीक में दो सौ छियासठ करोड़ रुपए का बिजनेस किया था। दूसरे वीक में इसका कलेक्शन गिरकर सीधे 33 करोड़ आ गया। इसके बाद तीसरे सप्ताह में इसने सिर्फ 4 करोड़ 80 लाख रुपए की ही कमाई की थी। Prabhas के माइथोलॉजिकल एपिक ड्रामे के क्लोजिंग कलेक्शन की बात करें तो इंडिया में यह 305 करोड़ रुपए रहा और विश्व भर में इसे तीन सौ तिरपन करोड़ रुपए कमाए। फिल्म का बजट 600 करोड़ से ज़्यादा था और इसमें 150 करोड़ के साउथ थिएटर राइट्स Prabhas के नाम थे। दोस्तों, Prabhas की फिल्म भले ही दर्शकों को खुश नहीं कर सकी, लेकिन Prabhas को एक बात से ज़रूर राहत मिलेगी। Adipurush Prabhas की चौथी हाईएस्ट ग्रेसिंग मूवी बन गई है। इससे पहले उनकी बाहुबली के दोनों पार्ट और साहो अच्छी कमाई कर चुकी है। विवादों में घिरकर विफल हुई Adipurush अब ओटीटी पर रिलीज़ होने वाली है। फिल्म 1 अगस्त को अमेज़न प्राइम वीडियो पर रिलीज़ होगी। Prabhas को अब इस साल आने वाली उनकी फिल्म सालार से उम्मीद है। फिल्म को केजीएफ फेम प्रशांत नील ने निर्देशित किया है। फिल्म 28 सितंबर को रिलीज़ होगी। वहीं 2024 में Prabhas की फिल्म प्रोजेक्ट भी बहुत जल्द देखने को मिलेगी। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है तो हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं और ऐसे लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।